अर्चना यादव, फेस्बुक का प्यार, उजार दिया परिवार 12 अगस्त दो हजार तेईस सूरज के निकलते ही आस्मान में छाई कुहरे की धुंद साफ होने लगी थी चिडियों की मधुर कलरब ने सुबह होने का आधास कराया तो बागेश्वरी देवी भी उठ गई उनकी बड़ी बहु पहले ही उठ कर फ्रेश हो गई थी लेकिन पहली मंजिल पर रहने वाला उनका छोटा बेटा, बहु और पोता अभी तक नहीं उठा था चाहिनाष्टे का समय हो गया था, इसके बावजूद वे लोग पहली मंजिल से नीचे नहीं आए थे एक बार तो बागेश्वरी देवी को लगा कि शायद थंड होनी की वजह से वे उठ न पाय होंगे लेकिन इतनी देर तक न कभी बेटा उम प्रकाश सोता था और न पोता शिवा इसलिए वह परिशान होने लगी वह उत्तर प्रदेश के गोरक पुर्जिले की कोटवाली शापुर के मोहला अशुपनगर में रहती थी मकाम की उपरी मन्जिल पर काम चल रहा था साड़े आठ बचते बचते मजदूर काम पर आ गए थे लेकिन तब तक उपर सो रहे लोगों में से कोई नहीं उठा था मजदूर जैसे ही सीडिया चटते हुए प्रथम तल पर पहुंचे उन्हें कमरे के अंदर से दर्वाजे के जोर-जोर से थप्त पाने और और अउरत के चलानी की आवाज सुनाई पड़ी एक मजदूर ने जल्दी से दर्वाजे की बाहर से लगी सिटकमी खोल दी अंदर से घर की छोटी बहू अर्चना तेजी से बाहर निकली और सीधे सामने वाले कमरे की तरफ भागी उसे इस तरह भाग कर कमरे में जाते देख मजदूर हैराम रह गए अर्चना ने जैसे ही दर्वाजे पर हाथ रखा, दर्वाजा खुल गया अंदर का दिल देहला देने वाला नजारा देख कर उसके पाव चोखट पर ही जम गए और वहद जोर से चीखी उस कमरे में बैड पर उन प्रकाश की लाश चित पड़ी थी फर्श पर खून ही खून फैला था उन्हीं के बगल चार साल के मासुम बेटे शिवा की भी लाश पड़ी थी दोनों लाशें देख कर ही अर्चना जोर से चीखी थी बाप बेटे की लाशें देख कर मजदूरों के भी हाथ पाम फूल गय अर्चना रोती चीखती नीचे सास बागेश्वरी देवी के पास पहुँची बहु के मुह से बेटे और पोते की हत्या की बात सुन उनका पूरा बदन का अपने लगा घर में रोना पीठना मच गया दोनों की आवाजें सुनकर पडोसी भी आ गए जैसे जैसे यह खबर मुहले में फैल्टी गई लोग बागेश्वरी देवी के घर इकथा होने लगे बागेश्वरी देवी की बड़ी बहुने फोन द्वारा इस घटना की सुचना अपने पती राजकुमार को देदी वह उत्तर प्रदेश पुलिस में इंस्पेक्टर थे छोटे भाई और भधीजे की हत्या की बात सुमकर वह भी सन रह गए उन्होंने कोटवाली शाहपुर के प्रभारी आनंद प्रकाश शुकला को फोन द्वारा घटना की जानकारी दे दी इंस्पेक्टर आनंद प्रकाश शुकला तुरंत S.I. राम प्रिपाल यादव, A.S. विमलेंदर कुमार, कंस्टिबल संतोष कुमार, राम विने सिंग, शिवानंद उपाध्याय और जनार्दन पांडे को साथ लेकर अशोक नगर स्थित राज कुमार यादव के घर पहु इसके बाद तो IGPC, मीना, DIGRK, चतुरवेदी, S.S.P. लवकुमार, S.P. हेमन्थ कुटियार, C.O. कमल किशोर, प्राइम ब्रांच, S.D.F. की टीम, डॉक स्कुायर्ड और फोरेंसिक टीम वहाँ पहुँच गई थोड़ी ही देर में अशोक नगर पुलिस चावनी में तब्दील हो गया पुलिस ने बड़ी बारिकी से खटना स्थल की जांच की जिस कमरे में दोनों लाशे पड़ी थी, वही बैड के पास खून से सना एक हथोड़ा और एक कूदने वाली रसी पड़ी थी लाशे देखकर ही लग रहा था कि हत्यारे ने हथोड़े से उम प्रकाश की हत्या की थी, जबकि उनके बेटे का रसी से गला खून्टा था पुलिस ने दोनों सामानों को कबजे में ले लिया सभी को यह बात परिशान कर रही थी कि आखिर पुलिस की नजर जब कमडे के दरवाजे की सिटक्नी पर पड़ी तो दरवाजे पर सिटक्नी तोड़ने जैसा कोई निशान नहीं था देखकर लग रहा था कि किसी ने सिटक्नी के पेंच खोल कर उसे फर्श पर रख दिया था जबकि पूछताच में अर्चना ने बताया था कि उसके पती अंदर से सिटक्नी बंद करके सोय थे उसने यह भी कहा था कि लूट पार्ट का विरोध करने पर लूटेरों ने हथोड़े से उसके पती की हत्या की होगी उसी समय बच्चा जा गया होगा तब पहचाने जाने के डर से उन्होंने बच्चे को भी मार दिया होगा लूट पार्ट के दौरान खटपट की आवाज सुनकर बहान न जाए इसलिए बदमाशों ने उसके कमरे की सिटक्नी बाहर से बंद कर दी थी अर्चना का बयान पुलिस को कुछ अजीब लग रहा था बागेश्वरी देवी के बड़ी बेटे इंस्पेक्टर राजकुमार आ गए दुबह उसकमरे में गए जहां दोनों लाशे पड़ी थी उन्होंने भी कमरे का निरिक्षन किया उन्हें भी साफ लग रहा था कि यह लूट का मामला नहीं है पुलिस ने घटना स्थल की कारवाई पूरी करने के बाद दोनों लाशों को पोस्ट मार्टम के लिए भिजवा दिया मृतक की मा बागेश्वरी देवी की तहरीब पर पुलिस ने अग्यात के खिलाफ दोनों हत्याओं का मुकदमा दर्ज कर लिया तकरीबन साथ साल पहले की बात है यह मामला एक तो विभागिया था, दूसरे बात मुख्यमंत्री तक पहुँच चुकी थी, इसलिए उसी दिन शाम को IGPC मीना, SSP लवकुमार ने SP, सिटी, हिमंध कुटियार, SP, क्राइम ब्रांच, मानिक चंद और सीयो, कैंट, कमल किशोर को बुला कर विचार विमर्श करने के साथ इस केस का जल्द से जल्द खुलासा करने के निर्देश दिये SSP लवकुमार के निर्देश पर थाना प्रभारी आनंद प्रकाश शुकला ने सबसे पहले मृतक ओम प्रकाश और उनकी पत्नी अर्चना के मोबाइल नमबरों की काल डिटेल्स निकल बाई ओम काकाश की काल डिटेल्स से तो कुछ खास नहीं मिला लेकिन अर्चना की काल डिटेल्स चौकाने वाली थी राच साड़े बारा से देड़ बजे के बीच उसने एक नमबर पर कई फोन किये थे जांच में पता चला कि बह नमबर फिरोजाबाद जिले के स्वामीनगर के रहने वाले अजै कुमार यादव का था और उसके फोन की लोकेशन दोपहर के बाद से लेकर उस समय तक गोरखपुर की थी यही नहीं, इसके पहले भी उस नमबर पर अरचना की दिन में कई-कई बार लंबी-लंबी बाते होती रही थी सारा माजरा पुलिस की समझ में आ गया अरचना शक के दाएरे में आ गई लेकिन पुलिस ने इस बात का एहसास किसी को नहीं होने दिया अजय कुमार गोरखपुर में ही था, लेकिन पुलिस के पास उसका कोई फोटो नहीं था, जिस से उसे पहचाना जा सके अजय कुमार के फोटो के लिए पुलिस ने सोशल साइट फेस्बुक खंगाली तो उसमें उसका फोटो मिल गया लेकिन फेस्बुक पर पड़े उसके फोटो देखकर एक बार गी पुलिस को जटका सा लगा क्योंकि एक फोटो में वह समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो मुलायम सिंग यादव के साथ पैठक में था तो दूसरे फोटो में मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से हाथ मिला रहा था उन्होंने यह बात SSP लव कुमार को बताई तो उन्होंने कहा कि स्थितियों से साफ लगता है कि इन हत्याओं में उसी का हाथ है इसलिए उसे तुरंत गिरफतार करो देर होने पर वह हाथ से निकल सकता है मोबाईल की लोकेशन से पुलिस को पता चल गया था कि अजय कुमार बसटे पर है पुलिस को फोटो मिल ही गया था इसलिए 22 जन्वरी की सुबह पुलिस ने बस अटे को घेर लिया बसटे पर भारी मात्रा में पुलिस बल देख कर अजय ने भागने की कोशिश तो की लेकिन वह भाग नहीं सका पुलिस उसे पकड़ कर सीधे शाहपुर को दवाली ले आई अजय कुमार के पकड़े जाने की सूचना मिलते ही SSP लवकुमार और SP, सिटी, हेमंत कुटियार थाने आ गए अजय ने खुद को समाजवादी पार्टी का मेता बताते हुए बिना बजह थाने लाए जाने पर रॉप दो फूप छाड़ा लेकिन जब उसके सामने काल डिटेल्स रखी गई तो उसकी सारी हिक्री निकल गई रुआसी आवास में हाथ चोड़कर उसने पुलिस अधिकारियों के सामने गिडगिड़ाते हुए कहा सर, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई अर्चना की बातों में आकर मुझसे यह अपराध हो गया उसी ने मुझ पर पती और बच्चे को रास्ते से हटाने का दबाव डाला था इसके बाद अजै ने उम प्रकाश और उनके चार साल के मासूम बेटे की हट्या की पूरी कहानी सुना दी अजै ने स्विकार कर लिया कि इन हट्याओं में अर्चना का भी हाथ था इसलिए पुलिस अर्चना को गिरफ़तार करने के लिए अजै को साथ लेकर अशोप नगर कालोनी पहुँच गई उस समय इंस्पेक्टर राजकुमार के घर परिवारवाले तो थे ही अर्चना के पिता दीपचंद भी मौजूद थे पुलिस अधिकारी पूच्टाच के बहाने उसे लौन में बहा ले आए जहां अजै कुमार खड़ा था उसे पुलिस हिरासत में देखकर अर्चना का चेहरा सफेद पढ़ गया अजै को देखकर अर्चना समझ गई कि उसका खेल खत्म हो गया है अब उसके सामने अपना अपराद स्विकार करने के अलावा कोई दूसरा उपाई नहीं है इससे पहले कि उससे पुलिस कुछ पूचती उसने खुद ही कह दिया हाँ मैंने ही अजै के साथ मिलकर पती और बेटी की हद्या की है मुझे इसका कोई मलाल भी नहीं है अर्चना के मुझ से निकले इन शब्दों को सुनकर वहां खड़े लोग डंग रह गए बेटी की कर्तूत पर दीप चन्तों गश खाकर गिर पड़े और बेहोश हो गए पुलिस ने अर्चना को भी गिरफतार कर लिया था इसके बाद SSP लव कुमार ने पुलिस लाइन्स में प्रैसवारता आयो जितकर अर्चना और अजै कुमार को पत्रकारों के सामने पेश किया तो दोनों ने अपना अपराद स्विकार करते हुए उम प्रकाश और उनके चार साल के बेटे की हत्या के पीछे की पूरी कहानी सुना दी इस दोहरे हत्या कांट की जो कहानी सामने आई वह कुछ इस प्रकार थी उत्तर प्रदेश के जिला गाजीपूर के थाना जम्निया के खलील चक धड़नी के रहने वाले भोलानात यादव का पांच लोगों का छोटा सा परिवार था उन पांच लोगों में दो तो वह पती पत्नी थे बाकी दो बेटे राजकुमार वह उम प्रकाश और एक बेटी प्रमिला भोलानात साधन संपन्न किसान थे इसलिए अपने बच्चों को बहतर शिक्षा दिलाई पढ़ लिखकर बड़ा बेटा राजकुमार यादव उत्तर प्रदेश पुलिस में सब इंस्पेक्टर हो गया तो दूसरा बेटा उम प्रकाश यादव नेत्र परीक्षक पिता की मौत के बाद राजकुमार ने पूरे परिवार को अपने साथ रख लिया था उनकी पोस्टिंग गोरकपुर हुई तो बहा किराय पर रहते हुए उन्होंने कोधवाली शाहपुर के अंतरगत बशारतपुर की पोश कालोनी अशोपनगर में जमीन खरीब कर अपना मकान बनवा लिया राजकुमार की शादी हो चुकी थी उन्हों प्रकाश ने नेतर परिक्षक का डिपलोमा कर लिया तो उनकी भी शादी सिंगापुर में हो गई शादी के बाद उन्हों प्रकाश पत्नी को सिंगापुर से गोरकपुर ले आए पत्नी को कोरकपुर में अच्छा नहीं लगा तो छे महीने बाद ही वह सिंगापुर लोट गई उसने उम प्रकाश को भी वहाँ आने को कहा लेकिन उम प्रकाश घर परिवार छोड़ कर जाना नहीं चाहते थे इसलिए मना कर दिया दोनों ही अपनी अपनी जिद पर अड़े थे इसी जिद ने उनके बीच तलाग करा दिया इसके बाद सन 2009 में 34 साल के उम प्रकाश की दूसरी शादी लखनव के रहने वाले पीएसी के कमपनी कमांडर दीपचंद यादव की बड़ी बेटी अर्चना से हो गई उस समय अर्चना यही कोई 19 साल की थी डॉट उनकी दो बेटियों में अर्चना बड़ी थी वह पड़ी लिखी और खुबसूरत तो थी ही स्वच्छन स्वभाव की भी थी अकेली घूमना, दोस्ती करना और महेंगे मोबाइल फोन रखना उसे अच्छा लगता था यह प्रवृत्ती उसकी शादी के बाद भी बनी रही खुबसूरत अर्चना को पाकर उम्प्रकाश खुश थे करीब साल भर बाद उनके घर बेटा पैदा हुआ तो पती पत्मी ने प्यार से उसका नाम नितिन रखा घर में सभी उसे प्यार से शिवा कहते थे इस तरह उम्प्रकाश का घर खुशियों से भर गया उम्प्रकाश जिस मकान में परिवार के साथ रहते थे वह उनके बड़ी भाई राजकुमार यादव का था वह भी भाई की तरह अपनी महंत की कमाई से एक घर बनाना चाहते थे जिसे वह अपना कह सके अपने सपनों का महल खड़ा करने के लिए उन्होंने जीतोर महंत की आखिर उनकी महंत सफल हुई और उन्होंने धाना गुल्विहा के मुगलहा में जमिन खरीद कर सुन्दर सा अपना घर बनवा लिया उनके बेटे नितिन उर्फ शिवा का जन्म दिन था उसी दिन वह अपने नए मकान में जाने की तैयारी कर रहे थे लेकिन उनका यह सपना सपना ही रह गया क्योंकि अर्चना और उन्होंन प्रकाश के जो पांच साल हांसी खुशी से बीते थे पिछले साल से उनकी खुशियों में अचानक ग्रहन लग गया था उनके दुकान पर चले जाने के बाद अर्चना घर में खाली रहती थी बूरी सास बागेश्वरी देवी और जेठानी नीचे के कमरे में रहती थी जबकि वह पहली मंजिल पर खाली समय में वह टीवी देख कर समय बिताती थी या फिर मोबाइल पर सोशल साइट फेस्बुक पर दोस्तों के साथ चैटिंग करती थी किसी दिन फेस्बुक के एडिट फ्रेंड लिस्ट में प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से हाथ मिलाते हुए था सपा सुप्रीमो मुलायम सिंग यादव के साथ पैठे अजे कुमार यादव पर उसकी नजर पड़ी तो वह उससे काफी प्रभावित हुई कार कर ली गई उसके बाद उनके बीच चैटिंग शुरू हो गई जल्दी ही दोनों गहरे दोस्त बन गए डॉट अर्चना ने अपने फेस्बुक के मुख्य पेज़ पर अपनी शादी से पहले की आकर्शक फोटो लगा रखी थी अजय कुमार यादव फिरोजाबाद के थाना शिकोहाबाद के गाउ स्वामी निगर का रहने वाला था दो भायों में वही बड़ा था उसके घर की माली हालत बहुत अच्छी नहीं थी गाउ में उसके पिता श्याम बहादुर यादव की किराने की दुकान थी पिता के न रहने पर अजय भी दुकान पर बैठता था उसकी शादी भी हो चुकी थी पत्नी काफी खर्ची ली थी जबकि उसके खर्च पूरे करने का अजय के पास कोई साधन नहीं था इसलिए जल्दी ही दोनों में तलाक हो गया था पत्नी के चले जाने के बाद अजय अकेला हो गया था उसके बाद वह समाजवादी पार्टी से चुड़ गया और महंत की बदौलत जल्दी ही युवजन सभा में जिलास्तर का पद बालिया दौट फिर तो उसका बड़ी मेताओं के बीच उठना बैठना होने लगा ऐसे में ही उसका फोटो सपा सुप्रीमो मुलायम सिंग यादव और प्रदेश के मुख्यमंतरी अखिलेश यादव के साथ भी खिंच गया जिसे उसने फेस्बुक पर अपलोड कर दिया इस फोटो को काफी लोगों ने लाइक किया इसी दौरान अजय ने दूसरी शादी कर ली दूसरी पत्नी से दो बच्चे पैदा हुए लेकिन दूसरी पत्नी से भी उसकी अंबन रहने लगी और वै भी नाराज होकर बच्चों के साथ माईके चली गई यह दो साल पहले की बात है इधर पाटी विरोधी गतिविधियों की वज़े से अजय को पाटी से निकाल दिया गया लेकिन उसके उस फोटो को देखकर अर्चना तो उससे प्रभावित हो ही चुकी थी अजय और अर्चना की दोस्ती होने के बाद जब तब उनकी फोन पर भी बातचीत होने लगी थी जल्दी ही उनकी दोस्ती ने प्यार का रूप ले लिया दोनों ही एक दूसरे को दिलो जान से चाहने लगे इसी का नतीजा था कि अर्चना ने अजय को अपने माई के लखनों में मिलने के लिए बुला लिया उसने उसे माई के में इसलिए बुलाया था ताकि मिलने में कोई बाधा उत्पन न हो वहामा के अलावा घर में कोई और नहीं रहता था पापा दिन में ड्यूटी पर चले जाते थे, छोटी बहनबंदना की शादी ही हो चुकी थी वह अपनी ससुराल में रहती थी पती से बहाना करके अर्चना बेटे को लेकर माई के आ गई अजय उसके दिये पते पर लखनव पहुंच गया अर्चना नेमा से अजय का परिचय पुराने दोस्त के रूप में कराया इसके बाद दोनों एकांत में मिले तो खुद को रोक नहीं पाएं और वासना के प्रवाह में ऐसे बही की मर्यादा फंग कर बैठे अजय अर्चना से मिलकर फिरोजाबाद लोट गया तो अगले दिन अर्चना भी लखनव से गोरप्पुर आ गए इसके बाद उसने ओम प्रकाश को महत्व देना बंद कर दिया वह हर घड़ी मोबाइल से ही चिपकी रहती उसकी यह आदत नपती को अच्छी लग रही थी और नहीं सास को जब भी कोई उससे कुछ पूछता वह कोई बहाना बना देती धीरे धीरे ओम प्रकाश को उस पर शक होने लगा इस बीच अजय अर्चना से मिलने उसके ससुराल भी आने लगा था सास पागिश्वरी देवी ने इस नए चेहरे को देखा तो पूछ पैठीन की यह कौन है तब उसने खुद को अर्चना का दूर का रिष्टेदार बता दिया था वह अर्चना के सभी रिष्टेदारों को जानती थी इतने दिनों बाद यह नया रिष्टेदार कोना गया यह बाद बादिश्वरी देवी के गले नहीं उतरी तो उन्होंने ओम प्रकाश से बाद की ओम प्रकाश ने जब अर्चना से अजय के बारे में पूछा तो अपनी गल्ती मानने के बजाए वह पती से लड़ने पर आमादा हो गई बस उसी दिन के बाद उनके रिष्टे में जो दराल पड़ी वह धीरे धीरे बढ़ती ही गई पती पत्नी के बीच इतनी दूरियां बढ़ गई कि लगभग रोज ही घर में महाभारत होने लगा यही नहीं दोनों अलग अलग कमरों में सोने लगे ओम प्रकाश नितिन को लेकर सोता था जबकि अर्चना दूसरे कमरे में अकेली सोती थी एक तरह से अब अर्चना के लिए पती उसके प्रेम में रोड़ा बन रहा था रोज रोज के जगडे से वह उप चुकी थी इसी का नतीजा था कि उसने पती को रास्ते से हटाने के लिए अजय से बात की अजय उसके लिए कुछ भी करने को तयार था इसलिए वह उसका साथ देने के लिए राजी हो गया पडोस में रवी राय के यहां सालगिरह का कारेक्रम था, जिसमें उम्प्रकाश भी सप्रिवार जाना था यही दिन अर्चना को पती को रास्ते से हटाने के लिए उचित लगा उसने अजय को फोन करके 20 जनवरी को गोरखपुर बुला लिया तीन बजे दो पहर अजय को रखपुर पहुँच गया उस समय मकान में काम चल रहा था, इसलिए बागिश्वरी देवी उपर थी अर्चना ने पीछे की सीडियों से अजय को अपने कमरे में लाकर छिपा दिया देश शाम उमप्रकाश लोटे तो पत्नी से पाटी में चलने को कहा उस समय सिरदर्द का बहाना बना कर अर्चना ने पाटी में जाने से मना कर दिया उमप्रकाश भी जाने की जिद नहीं की बेटे को तयार किया और खुद भी तयार होकर चले गए पती के जाने के बाद अर्चना ने अजय को बाहर निकाला और उसे खिलाया पिलाया उम प्रकाश के लोटने का समय हुआ तो उसे फिर छिपा दिया रात करीब ग्यारा बजे उम प्रकाश बेटे के साथ पाटी से लोटे और बेटे के साथ अपने कमरे में सो गए सोते समय उन्होंने दर्वाजे की सिटकनी अंदर से बंद नहीं की मजदूरों के जाने के बाद उनके औजारों से हथोड़ा निकाल कर अर्चना ने अपने कमरे में पहले ही रख लिया था बच्चों की कूदने वाली रसी भी उसने रख ली थी अपनी इस योजना को वह किसी भी तरह से विफल नहीं होने देना चाहती थी सब के सो जाने के बाद अर्चना रात एक बजे के करीब दबे पाव अपने कमरे से निकली और पती के कमरे में गई देखा की बाप बेटे गहरी नींद में सो रहे हैं तो वापस आई और अजे को हथोड़ा और रसी थमा कर एक बार फिर पती के कमरे में आ गई अर्चना ने उसे पती पर वार करने के लिए इशारा किया तो अजे ने हथोड़े से उम प्रकाश के सिर पर पूरी ताकत से वार कर दिया भरपूर वार से उम प्रकाश भले ही चीख नहीं पाया लेकिन शरीर ने तो हरकत की ही जिस से नितिन जाग गया पापा को मारते देख वह चिलाने लगा अर्चना डर गई दूसरी ओर संग मरमर के फर्ष पर खून देख कर अजय भी काम उठा अर्चना ने अजय से बच्चे को खत्म करने को कहा तो अजय की हिम्मत जवाब दे गई उसने मना किया तो भीद खुलने के डर से अर्चना काम उठी तब उसने खुद ही बेटे का गला पकड़ लिया उस समय मा की वह ममता भी नहीं जागी जिसके बारे में कहा जाता है कि मा की ममता से बढ़ कर इस दुन्या में कुछ भी नहीं है मा मर सकती है लेकिन अपने बच्चों को खरोंच तक नहीं आने दे सकती लेकिन वासना में अंधी अर्चना ने बेटे को गला दबा कर मार दिया पुलिस और घर वालों को गुमराह करने के लिए अर्चना ने घर का सामान बिखेर दिया साथ ही सिटकनी खोल कर फर्श पर रख दी ताकि सभी को यही लगे की लूट की नियत से सिटकनी तोड़ कर अंदर आये लुटेरों ने उम प्रकाश और नितिन की हत्या कर दी है इसके बाद दोनों ने बाथरूम में जाकर खून से सने हाथ पैर धोए और कमरे में जाकर सो गए सुबह चार बजे दोनों उठे तो अर्चना ने दर्वाजा खोल कर बाहर जाका कोई दिखाई नहीं दिया तो उसने पीछे की सीड़ी से अजे को बाहर निकाल दिया वह अर्चना को ले जा पाता उसके पहले ही पुलिस ने मोबाइल की लोकेशन के आधार पर उसे पकड़ लिया अर्चना ने प्रेमी अजे के साथ मिलकर जो किया उसकी सजा उसे अवश्य मिलेगी अब उनकी बाकी की इंक्षजदगी जेल की सलाखों के पीछे बीटेगी लेकिन अर्चना को अभी भी अपने किये का दुख नहीं है